Basic translation से कैसे पढ़ेंगे आप स्पोकन रिटन ग्रामर भाई। अब बेसिक क्लास से क्या होगा, तो आपको सीखना है बेसिक क्लास से स्पीकिंग, बेसिक क्लास से राइटिंग और बेसिक क्लास से ग्रामर। और यहां तक जब आप सीखोगे कि क्लास तो चलेगा बेसिक, लेकिन वहां से राइटिंग भी होगा, स्पीकिंग होगा, तो सारे बच्चे क्लास में बैठेंगे लाइक करके, ताकि मुझे लगे कि आप सब क्लासरूम में आ गए हो। तो क्लासरूम की तरह बैठ के पढ़ना है मेरे दोस्त, मेरे भाई, तभी मजा आने वाला है। तो सबसे पहले सारे बच्चे लाइक कर दिए हो। यहाँ देखो बेटा, चेहरा थोड़ा ब्लैक ब्लैक टाइप का आ रहा है क्या? सारे बच्चे लाइक कर दिए एक बार। अच्छा जला देता हूं उसको भी। तो आप जा एक बार देखेंगे सारे बच्चे, तो फटाफट देखना यह है कि बेसिक क्लास से, बेसिक क्लास से कैसे पढ़ें स्पीकिंग, राइटिंग। अब देखो होता क्या है कि जब आप अंग्रेजी बोलना शुरू करोगे, अंग्रेजी पढ़ना शुरू करोगे, तो दो चीज आपके हाथ में आएगा। देखो बच्चे, सारे बच्चे एक बार मैं कमेंट देख लूं, बहुत अच्छा, good evening sir, good evening सारे बच्चों, गुड इवनिंग, नमस्कार। जो जहां से हैं क्लासरूम में बैठ जाइए। क्लासरूम का मतलब जो जहां बैठा है वहीं आराम से बैठ जाओ और कलम कॉपी ले लो, क्योंकि आज सिखाऊंगा basic translation, जिसके तहत आपको english की समझ बढ़ेगी और english आपका स्ट्रांग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पहले मैं सिखाता हूं आपको, एक सेंटेंस देता हूं और आप सीखना कि बेसिक कैसे आगे बढ़ेंगे और कैसे काम चलेगा। बहुत सिंपल एग्जांपल लिख रहा हूं आपके लिए, सिर्फ आप इस एग्जांपल को देखो और हर बच्चा सॉल्व करने का प्रयास करो। देखो क्या दे रहा हूं, बहुत सिंपल सा, कि मैं, देखना गौर से, मैं रोज सवेरे पांच बजे, मैं रोज सवेरे पांच बजे, ठीक है, मैं रोज सवेरे पांच बजे गांधी मैदान, मैं रोज सवेरे पांच बजे गांधी मैदान में <clears throat> टहलने के लिए, टहलने के लिए जाता हूं, टहलने के लिए जाता हूं। समझना, एक एग्जाम्पल दिया सर, ये तो बड़ा एग्जाम्पल है सर, डोंट वरी। आपको ये देखना है कि छोटा सा एग्जाम्पल दिया मैंने आपको, बड़ा सा नहीं है। बोलो डेली यूज में काम आता है कि नहीं आता है। इसमें से कुछ कम बोलोगे, भाई मैं रोज, मैं रोज टहलने जाता हूं, मैं रोज सुबह पांच बजे टहलने जाता हूं, मैं रोज सुबह गांधी मैदान जाता हूं, मैं रोज सुबह पार्क, कुछ भी बोलना हो, एक स्ट्रक्चर दूंगा और आपको अंग्रेजी चुटकी में स्ट्रांग हो जाएगा। क्या दोगे सर स्ट्रक्चर? सीखो पहले। सबसे पहले सेंटेंस को बाइफर्केट करो, अलग अलग करो, तोड़ो उसको और तोड़ के देखो कि उसको जोड़ना कैसे है। सबसे पहले जो दिमाग में आता है वो आता है कि सब्जेक्ट क्या होगा। तो बोलो जा कौन रहा है? मैं।
मैं इज़ द डूअर, तो मैं हो गया सब्जेक्ट, क्या हो तुम्हारा सब्जेक्ट, एस हो गया, समझ हर बच्चे पेन चेंज कर रहा हूं तो समझ में आ जा तुमको, एस हो गया, एस का मतलब क्या बेटा सब्जेक्ट, मैं हो गया तुम्हारा सब्जेक्ट। अच्छी बात, सब्जेक्ट के तुरंत बाद आता क्या है सर? वर्ब। क्या आता है बेटा? वर्ब। अब देखो वर्ब क्या आता है, तो मैं रोज सवेरे पांच बजे गांधी मैदान में टहलने, अब तुमको लगता है कि टहलना भी वर्ब है और एक जाना भी वर्ब है, जाता हूं वर्ब। अब ध्यान देना कि यदि किसी सेंटेंस में दो वर्ब हो तो क्या करें। जब किसी वाक्य में दो वर्ब हो तो ध्यान रखना दो वर्ब एक साथ कभी नहीं आ सकता, एक वर्ब को नाउन बनना पड़ता है। तो जो वर्ब प्रथम काम करे, प्रथम काम करे वह मेन वर्ब होता है। तो ये बताओ कि पहले जाएगा कि पहले टहलेगा? <laughs> आप बताना, हर बच्चे के लिए आपके पढ़ा रहा हूं, पहले जाएगा कि पर टहलेगा? तो पहले क्या काम करेगा? जाएगा। टहलना हो गया तुम्हारा कारण, रीजन। ध्यान दीजिएगा ये क्या हो गया? रीजन, यानी जाना इज द वर्ब, तो यहां क्या हो गया? वर्ब, इसलिए दिया हमने वर्ब, ठीक है। अब सोचो वर्ब के बाद आता है ऑब्जेक्ट, क्या आता है? ऑब्जेक्ट। अब सेंटेंस में ऑब्जेक्ट कहीं नहीं है, ऑब्जेक्ट होता क्या है? जिसे प्रभाव पड़ता है। तो एक वर्ड आ गया कॉम्प्लीमेंट, और कॉम्प्लीमेंट जो होता है वो होता है place plus time plus reason. तो अंग्रेजी बोलने का पहला स्ट्रक्चर है subject plus verb plus object या complement plus place plus time plus reason. तो सबसे पहले जब आप अंग्रेजी बोलेंगे तो आपको स्ट्रक्चर बनाना है कि subject plus verb plus place plus T plus R. इसको बोलते हैं PTR formula, place time reason, place time reason, PTR formula. मैं बार बार बोल रहा हूं ताकि याद हो जाए। Subject plus verb plus PTR formula, place time reason. अब देखो <clears throat> मैं रोज सवेरे पांच बजे गांधी मैदान, बोल बेटा गांधी मैदान इज द प्लेस, लिख दिया मैंने पी, दिख रहा है सबको पी है ना, ये पी प्लेस। अब देखो टाइम, टाइम क्या है भाई? सवेरे पांच बजे। कहां ध्यान है आपका? सवेरे पांच बजे बोलो टी है कि नहीं, टाइम है कि नहीं? तो पी मिल गया, टी मिल गया, देखो अंडरलाइन कर रहा हूं। अब टहलने के लिए, टहलने के लिए तो बोलो आर है कि नहीं? तो पी पी टी आर। अब अगर तुमको उल्टा चलोगे तो गलती होगा, तो मिल गया तुमको पी, मिल गया टी, मिल गया आर, और रोज हो गया एडवर्ब ऑफ टाइम सेंटेंस के लास्ट में, ठीक है। इसी को बोलते हैं पीटीआर, अदर वर्ड। अब अंग्रेजी बनाना है सर तो सबसे पहले क्या लिखूं सर? तो सबसे पहले लिखो आई। क्या लिखा? आई। आई क्या हो गया? सब्जेक्ट। वर्ब क्या है? जाता हूं, तो लिखिए आई गो। क्या लिखा? आई गो। गो के बाद क्या लिखना? पी। पी मतलब प्लेस। अंग्रेजी बोलने में, लिखने में, समझने में सबसे पहले प्लेस आएगा। तो आई गो कहां भाई? अब रोज नहीं आएगा आई गो डेली, नहीं I go for a walk, सब गलत।
सब गलत। सही क्या होगा? आई गो टू गांधी मैदान। तो आई गो टू गांधी मैदान। देखो क्या है, पी है ना, पी मतलब place, Gandhi Maidan. I go to Gandhi Maidan, place आ गया भाई। अब क्या चाहिए सर? टी, टी मतलब टाइम। टाइम क्या है भाई? सवेरे पांच बजे, देख रहे हो। तो आई गो टू गांधी मैदान, टाइम में एट लगाते हैं, तो at five o'clock, at five o'clock, at five o'clock हो गया। At five o'clock in the morning, सवेरे, I five o'clock in the morning, ठीक है। अब लिखना है रीजन, क्यों जाते हो बेटा? तो रीजन क्या है? टहलने के लिए। तो बोलेंगे I go to Gandhi at five o'clock in the morning for a walk, टहलने के लिए, फॉर अ वॉक, टहलने के लिए। कब जाते हो? रोज। रोज is adverb of time, last में डेली, डेली हो, टुमारो हो, यस्टरडे हो, इसका प्रयोग सेंटेंस के लास्ट में करते हैं। बोलो मजा आया? ताली बजाओ। तो क्या लिखा? I go to Gandhi Maidan at five o'clock in the morning for a walk daily. अब यहां पे स्ट्रक्चर ध्यान रखना है कि subject plus verb plus PTR formula, PTR formula, PTR place time reason, PTR place time reason. तो प्लेस टाइम रीजन अगर स्ट्रक्चर याद हो गया ना तो यकीन मानो इसको तुम तोड़ दो। मैं आई गो टू गांधी मैदान, आई गो, अगर देखो ध्यान देना इस फॉर्मूले को अगर आपने यहां लिख लिया तो एक स्ट्रक्चर ध्यान रखो, ये जो पीटीआर है ना इसको ध्यान रखो, तो पी टी आर अगर ऐसे चलोगे तो सही है, उल्टा चलोगे गलत होगा। यानी अगर प्लेस मिल जाए तो प्लेस प्लस टाइम हो सकता है, प्लेस प्लस रीजन हो सकता है, टाइम प्लस हो सकता है, ये सब सही है। उल्टा चल दिया रीजन प्लस टाइम गलत हो जाएगा, रीजन प्लस प्लेस गलत हो जाएगा, टाइम प्लस प्लेस गलत हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको चलना कैसे है, पी प्लस टी, प्लेस और रीजन, यानी आई गो टू गांधी मैदान, I go for a walk, I go at five o'clock. तो जो भी प्रयोग करना हो पी के साथ टी लगा दो, टी के साथ आर लगा दो, सही हो जाएगा। इसको बोलते हैं पीटीआर फॉर्मूला। समझ में आ गया? अब मैं आगे पढ़ा रहा हूं। अब देखना है हाउ टू ट्रांसलेट। अब समझना यह है बेसिक से कॉन्सेप्ट कि भाई आज नया क्लास है, हमने कहा कि translation सीखिए, अंग्रेजी बोलना बिल्कुल बेसिक, नया अंदाज, नया तरीका। ऐसा यूट्यूब में पहली बार हो रहा है पीटीआर फार्मूला, ये पहली बार पढ़ रहे हो आप और ये मैं सिखा रहा हूं आपको सिखाने के लिए। तो हर बच्चा एक बार लाइक करो जल्दी से और शेयर करो ताकि मुझे आनंद आए कि हर बच्चा क्लास कर रहा है, ठीक है। चलो अब देखो हाउ टू ट्रांसलेट, अनुवाद कैसे करें। एक चीज अक्सर कहूंगा मैं, अक्सर आप कहते प्रचार करते, मैं प्रचार नहीं करता, मैं कभी भी ऐड नहीं करता। क्यों? क्योंकि मैं हिंदुस्तान में क्रांति फैलाना चाह रहा हूं। आप अगर क्रांति के पार्ट बनना चाहते हैं तो एक काम करिए जिसका नाम है DSL KRANTIKARI app.
अभी जाइए Playstore पे, अभी जाके और डाउनलोड करो, सोचो, खोजो उस ऐप को, उसमें क्लास बारह बजे दे रहा हूं लाइव, उसको पढ़ो, देखो कि सर क्या पढ़ा रहे हैं, हमने पूरा पढ़ा, सब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होता है, अदर वर्ड क्या होता है, फ्री में सीखो उसको, पैसा नहीं देना है। आप Playstore पर जाइए और क्रांतिकारी ऐप डाउनलोड करिए और फ्री में तीन चार क्लास पढ़ो। अगर मजा आता है तीन चार क्लास में, लगता है कि मास्टर सिखा देगा, तब आप एक बैच होगा ए टू जेड पूरा बेसिक क्लास से अप्लाइड क्लास तक, उस बैच को आप डाउनलोड करो और पढ़ाई करो। और कोई दिक्कत हो तो फोन नंबर दिया जा रहा है, फोन नंबर यहां भी चल रहा है, इस पे कॉल करो, कहीं दिक्कत हो Dharmendra Sir आपके साथ हैं। ऐप का नाम क्या बताया? क्रांतिकारी english ऐप, Playstore मिलेगा वो। बाबी क्लास स्टार्ट करो। तो सब्जेक्ट वर्ब प्लस वर्ड अनुमान अनुवाद करने के लिए, सेंटेंस को बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए सब्जेक्ट, फिर चाहिए वर्ब, फिर चाहिए अदर वर्ड। अब इसी के आधार पर जो सेंटेंस है, अब मैं हंसता हूं, अब ये सिंपल है भाई साहब, सिंपल है, ये सब आपको आता है, तो जल्दी जल्दी इसका रोज आते। रेखा डांसेस डेली, बहुत अच्छा जवाब सर बच्चों का। टाइप करो, टाइप सब बच्चे टाइप करते रहिए फटाफट। अगला है वे लोग कहानियां सुनाते हैं, फटाफट टाइप करिए, सारे बच्चे टाइप करिए। वे लोग कहानियां सुनाते हैं, क्या बनेगा फटाफट? They tell the stories, they tell the story. बहुत अच्छा जवाब सारे बच्चों का, बहुत अच्छा जवाब सारे बच्चे, बहुत अच्छा। मैं एक बच्चा कमेंट देख रहा हूं, दे टेल द स्टोरी। अगला देखो, अब देखो यहाँ वर्ड दिया है मेक। अब आपसे पूछ रहा हूं, आपसे, यस यू, जो बच्चा उंगली देख रहा है, वो टी शर्ट वाला बच्चा, वो जो छोटी से बच्चे देख रहे हैं, बहुत अच्छा। अब आप सोचो, मैंने कहा मैं हंसता हूं, आई लाफ, मैं तुम्हें हंसाता हूं। तो जिसका अंग्रेजी, जिसका वोकैब डिक्शनरी में नहीं है ना, उसका अंग्रेजी मेक और गेट से बनाते हैं, जिसको बोलते हैं पॉजिटिव वर्ब। जैसे सर हंसना का अंग्रेजी आता है, हंसाना का अंग्रेजी है ही नहीं। अगर है तो मुझे बताओ कि हाँ सर हंसाने का अंग्रेजी होता है, कहीं होता है? तुमने लाफ सीखा होगा, लेकिन हंसाने का क्या अंग्रेजी है? मैं कहूं मैं नाचता हूं और मैं बोलूं मैं तुम्हें नचाता हूं, तो नाचना का डांस होता है, लेकिन नचाना का अंग्रेजी नहीं होता। तो जिसका अंग्रेजी डिक्शनरी में नहीं है उसे हम कॉजेटिव वर्ब कहते हैं, जिसको हिंदी में प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। वही बात है मेक, सब्जेक्ट प्लस मेक या मेक्स लगाओगे, प्लस नाउन या प्रोनाउन प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। अब मेक लगाते हैं तो संदेश क्या बनेगा? देखो बोर्ड पे क्या कह रहा है भाई, वह मुझे हंसाता है, वह मुझे हंसाता है। तो हंसता हूं तो लाफ हो गया, लेकिन हंसाता है तो वह मुझे हंसाता है, मैं हंसता हूं नहीं। तो हंसना का अंग्रेजी आता है, हंसाने का नहीं आता। तो बोलेंगे इसको ही मेक्स मी लाफ, यानी ही बनाएंगे वह मेक्स मी makes me laugh. तो यहाँ पे मेक्स की सहायता से ये बनाया हमने हंसाना, तो मेक्स मी लाफ, यानी स्ट्रक्चर बन गया कि सब्जेक्ट प्लस जो मेक लगाओगे, इस मेक के बाद लगाना ऑब्जेक्ट, तब लगाना वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। मेक के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है और गेट के बाद भीतरी आता है। हर बच्चा देखो, जाओ मत, सीखो अंग्रेजी, translation के माध्यम से अंग्रेजी बोलना सीखो, लिखना सीखो। क्या बनाया? ही मेक्स मी लाफ। बोलता रही, सारे बच्चों देख पा रहे हैं ना, मुझे बहुत आनंद आ रहा है, अंदर से मैं खुश हूं, लेकिन शेयर नहीं कर रहा तो मुझे बुरा लग रहा। जो बच्चे फेसबुक पे देख रहे हैं उनको भी नमन है। हर बच्चे फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर जगह, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, हर ग्राम पे हूं, हर जगह फॉलो करिए और पढ़ने का प्रयास करिए। अगला देखो क्या कहता है, दूसरा कहा हूं, मैं तुम्हें रुलाता हूं, मैं तुम्हें रुलाता हूं। आप बनाइए इसको, आप बनाइए फटाफट इसको। मैं तुम्हें प्रैक्टिस साथ करिए बेटा, मैं रोज रात को नौ बजे आ रहा हूं आपके लिए, मैं रोज आपके लिए नौ बजे आता हूं, प्रैक्टिस साथ में करो। मैं तुम्हें रुलाता हूं, क्या बनेगा इसका, जल्दी से फटाफट जवाब दो। देखो बच्चा मुस्कुरा रहा है, टाइप नहीं कर रहा है, हंस रहा है सीधा देख करके, और सिर्फ फोन लिए बैठा है। बाबू फोन नहीं बनाओ भी, मैं चेक करता हूं, देखो यहाँ पे तुम्हारा चेक कर रहा हूं फटाफट, ठीक है। I love you sir, love you बच्चे, बहुत अच्छा। यहाँ देखिए जवाब दीजिए, नेट काम नहीं कर रहा का जी? अरे भरवाए ना हाई हाई क्वालिटी का, फिर कैसे होता है? I make you cry, I make you weep. देख रहे हो बच्चे, तो I make you cry, make you weep. अगला देखो, ट्राई देखो, शीला उसे गवाती है, शीला उसे गवाती है मतलब गाना गवाती है, तो गवाती मतलब गाना गवाती है, तो शीला उसे गवाती है, शीला उसे गवाती है, Sheila makes her sing, Sheila makes her sing, Sheila उसे गवाती है। बच्चे टाइप करो फटाफट, सीखो, यहीं पे सीखो, कहीं बाद में नहीं मिलेगा। अगला देखो, श्याम तुम्हें दौड़ाता है, श्याम तुम्हें दौड़ाता है, क्या बनेगा जल्दी से हर बच्चे टाइप करिए, श्याम तुम्हें दौड़ाता है। बहुत अच्छा जवाब, बहुत अच्छा जवाब सारे बच्चों का। Shyam makes you run, Shyam makes you run, बहुत अच्छा जवाब, श्याम मेक्स यू रन, बहुत अच्छा जवाब सारे बच्चों का। अगला देखो, मैं आपसे एक जोड़ी जूता खरीदवाने वाला हूं। बहुत अच्छा, थोड़ा सा बड़ा कर दिया मैंने। मैं आपसे एक जोड़ी जूता खरीदवाने वाला हूं। देखना, खरीदना का बाय, खरीदवाना, खरीदना, खरीदवाना, तो यहां मेक लग जाएगा ना। मैं आपसे, देख रहे हो, एक जूता खरीदवाने वाला हूं, क्या बन जाएगा? I am to make you buy a pair of shoes, एक जोड़ी जूता, पेयर ऑफ शूज। तो I want to, I I am to make you, I want to make you, खरीदवाना चाहता हूं, I want to, खरीदवाने वाला हूं, I am to. इस तरह से आपका अंग्रेजी बनेगा बच्चे। अब आ गया गेट।
एक गेट बड़ा खतरनाक है भाई, अच्छे अच्छे बच्चों को समझ नहीं आता गेट। गेट क्या कहता है सर? जब काम करने वाला व्यक्ति ना हो, करवाने वाला व्यक्ति हो, तो गेट के बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। ध्यान रखिएगा, मेक के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, गेट के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो स्ट्रक्चर ऐसे याद करो कि सब्जेक्ट प्लस गेट या गेट्स, वही लिखा हुआ मैं साफ लिख रहा हूं, गेट्स प्लस यहां पे आ जाएगा ऑब्जेक्ट प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। यही जो नाउन प्रोनाउन है ना, इसके बदले में तुम क्या बना दो, ऑब्जेक्ट, वही ऑब्जेक्ट आता है यहाँ पे, ठीक है। तो get, gets plus object plus V three, ये ध्यान रखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए क्या है, मैं अपने जूते रोज पॉलिश करवाता हूं, ठीक है, मैं अपने जूते रोज पॉलिश करवाता हूं, करता नहीं हूं, करवाता हूं, करवाता हूं, काम कोई और कर रहा है लेकिन कौन करेगा नहीं पता। मैं अपने जूते रोज पॉलिश करवाता हूं, कौन कर रहा है भाई नहीं पता। तो जब काम करने वाले का अभाव हो तो गेट का प्रयोग करते हैं बेटा, ये ध्यान रखिए खास बात को। तो I get my shoes polished daily, I get my shoes polished daily. ध्यान रखिए, ये जितना मैं पढ़ा रहा हूं ना, ये सब मैं टेंस के बैच में बारह बजे के बैच में जीरो से पढ़ा रहा हूं, ये सब पढ़ाऊंगा वहां, लेकिन मैं आपको एडवांस में दे रहा हूं। बारह बजे के बैच जो चल रहा है अभी, अभी उसमें दो तीन क्लास मात्र हुआ है, उसमें सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या, वर्ब क्या। आप जितना जल्दी Playstore पे जाकर के डाउनलोड करेंगे, कौन सा ऐप, DSL KRANTIKARI ऐप, जबरदस्त ऐप है, उसको डाउनलोड करके आप पढ़ना शुरू करेंगे, आपका किस्मत बदलना शुरू हो जाएगा। I get my shoes polished daily. तुम अपना बाल कटवाते हो, तुम अपना बाल कटवाते हो, एक हुआ काटते हो, कटवाते हो, तुम अपना बाल कटवाते हो, क्या बनेगा बच्चा, कहां गया तुम? You get your hair cut, you get your hair cut, cut cut, तीनों फॉर्म से होता है ना। अगला देखो क्या कह रहा है, वह प्रत्येक दिन कपड़े धुलवाता है, कपड़े धोता नहीं है, धुलवाता है, काम करने वाला कोई और है, वह प्रत्येक दिन कपड़े धुलवाता है। धुलवाना देख रहे हो ना, जिसका अंग्रेजी डिक्शनरी में नहीं है उसे हम कॉजेटिव वर्ब कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉजेटिव वर्ब, प्रेरणार्थक क्रिया। और प्रेरणार्थक क्रिया के लिए गेट और मेक का प्रयोग किया जाता है। वही अंग्रेजी यहां पर दिया जा रहा है, he gets his clothes washed every day. क्या कहा भाई? He get his clothes, subject plus gets plus object plus V three. ये क्या है? वाश्ड, वर्ब का थर्ड फॉर्म है प्लस अदर वर्ब। तो he gets his clothes washed every day. अगला वर्ड है यहाँ पे, वांट। वांट का मतलब क्या होता है सर? वांट का मतलब चाहना, ठीक है बेटा। अब चाहना वर्ड है तो सब्जेक्ट प्लस वांट लगाओ, वांट्स लगाओ, वी वन प्लस वर्ड। मैं आपको सिखा रहा हूं translation करना, यानी किसी भी सेंटेंस को अंग्रेजी में कैसे बनाएं। हमने वर्ड लिया है ताकि अंग्रेजी बनाना आपको आ जाए, राइट। जब बनाना आएगा तो बोलना आएगा, बोलना आएगा तो लिखना आएगा। अब देखो वांट है, subject plus want wants plus to V one plus other word. अब यहां देख लो गौर से, अंकिता अपने बच्चे के लिए नए कपड़े खरीदना चाहती है। सेंटेंस थोड़ा सा बड़ा बड़ा ले लिया गया है, मैं सोचा कि आपको आता होगा इसलिए सेंटेंस में बड़े लिया हूं। तो कैसे पढ़ोगे? अंकिता क्या हो गई? सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट ले लिया प्लस वांट या वांट्स आ गया ना, डर क्यों रहो बड़ा देख करके, वांट या वांट्स। तो अंकिता चाहती है भर हो गया। अब वांट या वांट्स के बाद टू लगा दो, टू नहीं है तो नाउन लगा दो, ठीक है। तो अंकिता वांट्स पहले आ जाएगा, तो सेंटेंस दो क्या बन जाएगा भाई? तो Ankita wants to purchase new clothes to her children. तो Ankita wants to purchase new clothes to her children. Ankita चाहती है टू परचेज खरीदना नए नए कपड़े अपने बच्चों के लिए। देख रहे हो बात क्यों? अगला वो क्या कर रहा है? सुनीता अंग्रेज, ये तो आसान बना दोगे, जल्दी से बोलो, ये बन जाएगा ना, तो बनाइए इसको। सुनीता अंग्रेजी सीखना चाहती है, क्या बन जाएगा? सुनीता चाहती है वांट्स, क्या भाई? टू learn english. तो Sunita wants to learn English, Sunita wants to learn English, चाहती है। तो ये ध्यान रखना हो सब बच्चों को। अगला आप बनाएंगे नीड। बोलते हो ना नीड है, मुझे जरूरत है, तो जिस चीज की जरूरत है उसके लिए हम नीड का प्रयोग करते हैं। तो वांट या वांट्स, देखिए यहाँ पे, यहाँ वांट या वांट्स के बदले नीड का प्रयोग किया जाए, क्योंकि होता क्या है ना कि जब आप <laughs> करोगे तो थोड़ा बहुत गलतियां मिलेगी। बेटा यहाँ कॉपी हो गया, फिर से यहाँ पे क्या चाहिए था? नीड या नीड्स, है ना, आवश्यकता है, जरूरत है, तो क्या प्रयोग करेंगे आप? नीड या नीड्स का। तो सब्जेक्ट प्लस नीड या needs plus to plus V plus other word. ये मैं आपको चेक कर रहा हूं, वांट के क्या आ जाएगा? नीड। पकड़ लिया तुमने ना, बहुत अच्छा काम किया। तो नीड या needs plus to plus V plus other word. Example देखिए क्या बनेगा, तुम्हें बोलने की जरूरत है, तुम्हें बोलने की जरूरत है, तो जो क्या हो गया? नीड। ये ध्यान रखना आपको, क्या रखना? नीड। तो नीड क्या लग जाएगा भाई? You need to speak, you need to speak, तुम्हें बोलने की जरूरत है। हर बच्चे ऐसी पढ़ी फटाफट। तो क्या कर रहा है भाई? उसे कलम की जरूरत है। आप बनाओ इसको फटाफट। राकेश, अन्नू, अन्नू, आकाश, ज्योति, शालू, सिंधु, मधु, अमृत, अमृत जवाब नहीं दे रहा जी Amrit, you need to speak. ये वाला लिखो, उसे कलम की जरूरत है, उसे कलम की जरूरत है। बहुत अच्छा जवाब सारे बच्चों जवाब बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर जवाब बच्चों, जवाब बहुत अच्छा आ रहा है जी, गुड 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 गुड। क्या बनेगा? ही नीड्स अ पेन। बहुत अच्छा जवाब, तुम्हारा जवाब बहुत अच्छा है। यू क्या लिखा है? ही नीड्स अ पेन, बहुत अच्छा। अगला देखो तो क्या है, मोहन को फिट होने के लिए दौड़ने की जरूरत है। सर बड़ा कर दिए, अरे बड़ा देख के घबरा नहीं है, बड़ा हो चाहे छोटा हो। क्या देखो यहाँ पे क्या, Mohan needs to run to get fit, Mohan needs to run to get fit, Mohan needs to run, दौड़ने की जरूरत है किस लिए? टू गेट फिट, ठीक है। लेट, लेट का मतलब होता है आज्ञा देना, लेट मतलब आज्ञा देना, परमिशन देने को लेट कहते हैं। लेट या लेट्स का क्या आ गया? ऑब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। मैं उसे पढ़ने देता हूं, मैं उसे पढ़ने देता हूं, ये समझिए बड़ा बढ़िया कॉन्सेप्ट है भाई साहब। मैं उसे पढ़ने देता हूं, गिव नहीं है, कोई सामान नहीं दे रहे हैं हम, हम परमिशन दे रहे हैं पढ़ने का। मैं उसे पढ़ने देता हूं, गिव नहीं, कोई सामान नहीं, लो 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 सामान, ये सामान नहीं दे रहे भाई, समझ पा रहे हो ना। मैं उसे पढ़ने देता हूं, पकड़ पा रहे हो तुम? तो पढ़ने देता हूं तो क्या बना दिया हमने? I let him read, I let him read, मैं उसे पढ़ने देता हूं, आई लेट हिम रीड। देख रहे हो, आई लेट हिम रीड। वह मुझे गाने देता है, आप बनाओ, आपका नंबर है अब, मैं उसे गाने देता हूं। जल्दी से क्या बनाओगे, फटाफट जवाब दो। ये हो गया ही लेट्स मी सिंग, वह मुझे गाने देता है, ही लेट्स मी सिंग। बहुत अच्छा जवाब। प्रिया मुझे किताब पढ़ने देती है, प्रिया मुझे किताब पढ़ने देती है। अब बनाएंगे फटाफट इसका क्या बनेगा भाई? Priya lets me read a book, Priya lets me read a book. ये लेट का प्रयोग है भाई साहब। सीमा मुझे अपने घर आने देती है, सीमा मुझे अपने घर आने देती है। देख रहे हो, बड़ा प्रैक्टिकल यूज है, बड़ा व्यवहारिक स्ट्रक्चर याद रहेगा ना तो आपसे बन जाएगा। Seema lets me come to her house, Seema lets me come to her house. अब देखिए मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं जितना भी पढ़ाता हूं ना, जो भी काम करता हूं, बस एक ही ऐप, DSL KRANTIKARI ऐप। इस ऐप का रेटिंग करो 5 स्टार, 1 2 3 4 5। इसका रेटिंग 5 बढ़ाओ भाई। मैं चाहता हूं कि आपका ऐप है और आपका ऐप हिंदुस्तान में नंबर 1 होना चाहिए। तो इस क्रा-, इस फोटो को पहचान लो, ये Dharmendra Sir है, मैं ही हूं।
इसको DSL KRANTIKARI ऐप जाइए Playstore पे, इसको डाउनलोड करिए फटाफट। और डाउनलोड कर करके इस पे क्लास देखिए ए टू जेड वाला, जबरदस्त क्लास है। उसको फ्री में पढ़िए, पहले पहले फ्री पढ़िए। इसको डाउनलोड करने का कोई पैसा नहीं, कोई चार्ज नहीं, जो मांगते दीजिए, पैसा मत दीजिए। और पूरे क्लास को आप देखिए और देखिए, दो तीन क्लास करिए, सब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, कॉम्प्लीमेंट क्या है, पूरे क्लास को करिए, समझिए, आपका दिल कहता है तो इस बैच पे जाइए। इसी बैच में पूरा बेसिक क्लास दिया फ्री में, ए टू जेड पूरा क्लास दिया हुआ है, बेसिक से एडवांस दिया हुआ है। इसमें अभी चैप्टर टेंस पढ़ाया ही नहीं हूं। ये हिंदुस्तान का पहला बैच है जो क्रांतिकारी बैच है। यह बैच हिंदुस्तान को सीखने की बारी है आपकी, इसको सीखें। ये जबरदस्त क्लास दिया गया है। ये जिन बच्चों को फास्ट ट्रैक कोर्स नहीं सर हमको लाइव नहीं चाहिए, हमको चाहिए जल्दी खत्म करें दो महीने में, लेकिन उसमें वो मजा नहीं है, इसमें बस जल्दी से कोर्स हो जाएगा आपका रिकॉर्डेड क्लास। वो था लाइव क्लास, ये क्या था? ये है LIVE BATCH, हर दिन पढ़ाऊंगा लाइव, कमेंट लूंगा, आपसे बात करूंगा। ये हो गया, ये हो गया रिकॉर्डेड बैच, ये हो गया, ये भी रिकॉर्डेड बैच है। एक किताब है, मैं जो पढ़ाता हूं क्लास में तो आपको किताब की जरूरत पड़ेगी, तो ये टोटल किताब क्लास में चलता है। मैं जो पढ़ाता हूं इसी किताब से पढ़ाता हूं, तो यह किताब आपको चाहिए तो इस नंबर पे कॉल करिए कि सर हमको किताब चाहिए, टोटल बारह किताब चाहिए हमको जो सर पढ़ाते हैं क्लास में, यही किताब चाहिए। एडमिशन के साथ पढ़ने में मजा आएगा आपको, ठीक है। उसके बाद फेसबुक और इंस्टाग्राम जरूर फॉलो करिए। इंस्टाग्राम में बहुत सारा रील मिलता है मेरा, जो देखोगे। टेलीग्राम पढ़ाता हूं जो डाल देता हूं, यहां भी फॉलो करिए। और साथ साथ एक किताब है अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे जो वोकेबलरी का किताब है, किसी कीमत पर इसको न छोड़िए। यह किताब वोकैब का है, आपके लिए बनाया गया है, येलो बुक, पीला कलर का होगा, Dharmendra Sir की बुक है, जबरदस्त किताब है। इसको अपने घर में रखिए टेबल पे, ये ऐसा दिखता है, देखो येलो बुक है ना, कि पीला किताब सेम है ना, यह किताब है। यह किताब आपके पास मेरे दोस्त होना ही चाहिए। सुपर फास्ट पाँच सौ सात, सात सौ, आठ सौ पेज का किताब है। ये वोकैब बेसिक का है, एकदम वोकैब का जरूरत चार साल के बच्चा से लेकर के नब्बे साल तक बच्चे पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। ये जबरदस्त किताब है। इसके साथ साथ एक किताब तो खैर वरदान है, red book of super fast spoken English. ये रेड बुक के नाम से है, यह हिंदुस्तान के हर बच्चे के पास होता है। यह किताब काफी रिसर्च के बाद आपके लिए बनाया गया है। इसमें पर्सनालिटी क्या ये बताया गया है, आपको पढ़ना कैसे ये बताया गया है, डेली यूज कैसे करें ये बताया गया। मतलब एक किताब वरदान है हिंदुस्तान में। ये दो किताब हो गया, मतलब स्पोकन आपको आ गया। दो सौ तीस रुपए का है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट से मिलेगा, इसको मंगवा लो। अब ये किताब है सरल english, ये भी चाहो तो ग्रामर किताब है, one two all in one है। इसमें ग्रामर का है, बेसिकली बताऊं आपको, एक ग्रामर का है। अगर चाहते हो ग्रामर का किताब मेरे पास चाहिए तो यह किताब आपके पास होना चाहिए। ये भी अमेजॉन फ्लिपकार्ट से आपको मिल जाएगा। और ये बता ही दिया किताब आपको हमने, बाईस सौ का पूरा किताब मिल जाएगा आपको। एक किताब है फोन नंबर, ये सारे फोन नंबर जबरदस्त हैं, ये नंबर पे कॉल करो, इस पे कॉल करो, जब तक फोन ना उठाए करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो। इस पे कॉल करो, इस पे कॉल करो, ना उठाए तो व्हाट्सअप कर दो यार, व्हाट्सअप कर दो, I want to take your class sir, यहाँ आपको कॉल कर जाएगा। कभी कभी फोन नहीं उठता है तो बच्चे घबरा जाते हैं, तो इसलिए मैंने दिया पर्सनल नंबर, ये सारे नंबर पर्सनल हैं, तो इस पर्सनल नंबर पे कॉल कर सकते हो, कोई ना कोई जो है फोन उठाएगी या उठाएगा, वहां से बात कर लीजिए और बात करके आप वहां सेटिंग कर लीजिए, मतलब सेटिंग मतलब क्लास के लिए सेट कर लीजिए, आपके लिए काम हो जाएगा और इस तरह से आपके काम हो जाएंगे और इस पे आपका एडमिशन हो जाएगा और क्लास कंटिन्यू चलना शुरू हो जाएगा मेरे दोस्त। तो जरूर कमेंट करें क्लास कैसा लगा, मजा आया कि नहीं आया, तो कमेंट करिए। इस वीडियो को दोबारा देखो, कोई दिक्कत हो समझ में दोबारा देखो, दोबारा देखो, कॉपी कलम लेकर देखो, दोस्तों के साथ शेयर करके देखो, भाई बहन के साथ शेयर करके देखो, चाचा मामा को शेयर करो और साथ में बैठ के देखो, मजा आए तो कमेंट करो और Playstore से DSL KRANTIKARI app download करो, ठीक है। english सीखो, english को हर्डल मत बनाओ, बाधा मत बनाओ। मैं Dharmendra Sir आपके लिए रोज आऊंगा, आता रहूंगा, सिखाता रहूंगा और बिना सिखाए छोड़ूंगा नहीं। मिलते हैं कल नए क्लास में। Thank you much, bye bye, take care, love you बच्चे, लव यू ऑल।